कई तरीके के कोफ्ते आप सभी ने खाए होंगे, लेकिन आपने कभी Kofta Do Mastane नहीं खाए होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए Kofta Do Mastane की recipe लेके आई हूँ, जो कि बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। Kofta Do Mastane के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पनीर। ये मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है, इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसको अब हम मिक्सी के जार में डाल के एक सॉफ्ट पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट बनाते समय एक बात का हमें ध्यान रखना है कि मिक्सी को कॉन्टीन्यूस नहीं चलाना है, इसको 30-30 सेकंड के लिए हमें चलाना है, फिर बंद करना है, फिर चलाना है, फिर बंद करना है। ये देखिए पनीर का पेस्ट बनके तैयार है। पनीर का पेस्ट बनाते टाइम हमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। अब हम स्टफिंग के लिए वन फोर्थ के करीब पनीर को निकाल लेंगे। इस पनीर से हम अपनी स्टफिंग तैयार करेंगे। ये देखिए वन फोर्थ के करीब हमने अपने पनीर को निकाल लिया है। अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ये मैंने काजू, किशमिश और चिरौंजी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप यहाँ पे कोई भी ड्राई फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ टेबल स्पून चाट मसाला डाला है और अब हम कलर के लिए कश्मीरी मिर्च का यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च ली है। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। स्टफिंग बनके तैयार है। बचे हुए पनीर में एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर पाउडर नहीं है तो आप मैदा भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से बना के मिला देंगे और एक सॉफ्ट सा डो बना देंगे। सॉफ्ट सा डो बनके तैयार है। हमने अपने हाथों में तेल लगा लिया है। हमने थोड़ा सा पनीर ले लिया है जिससे कि हम kofta बनाएंगे। इसको हमने पेड़े की शेप में बना दिया है। इसमें अब हम स्टफिंग भरेंगे। हमने जो अपनी स्टफिंग बना के तैयार की है उसको हम इस तरह भर देंगे और इसको हम कवर करेंगे। ये प्रोसेस हमें बहुत ही हल्के हल्के हाथों करनी है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। ये देखिए, इस कोफ्ते बनाते टाइम हमें जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है फ्रेंड्स, नहीं तो कोफ्ते हमारे फट जाएंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, मैंने सिलेंडर की शेप में कोफ्ते बना दिए हैं। ऐसे ही हम दूसरा kofta बनाएंगे। ये देखिए, ये मैंने अच्छे से इसका पेड़ा बना लिया है, इसमें स्टफिंग भर दी है। इसको हम अच्छे से कवर करेंगे। इसको बहुत ही धीरे-धीरे इसको कवर करना है, स्टफिंग को अच्छे से धीरे-धीरे कवर करना है।
ये देखिए, सारे कोफ्ते बनके हमारे तैयार हैं। ये देख सकते हैं आप। अब हम कोफ्ते को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक फ्राई पैन लिया है मैंने, उसमें हम हाफ़ कप के करीब ऑयल डालेंगे। ये मैंने ऑयल डाल दिया है। अब धीरे धीरे करके हम अपने बने हुए कोफ्ते को इसमें फ्राई करेंगे। सारे कोफ्ते को हम एक एक करके रखेंगे, एक एक साथ हमें कोफ्तों को नहीं रखना है। कोफ्ते हमारे एक साइड से सिक चुके हैं, ऐसे ही हम दूसरे साइड भी इनको सेकेंगे। ये देखिए, जैसे मैं सेक रही हूँ, आप भी इसी तरह से सेकेगा। कोफ्ते सेक के तैयार हैं, अब इनको हम निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारे कोफ्ते सेक के तैयार हैं। अब हम कोफ्ते के लिए करी बनाएंगे। करी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटा हुआ प्याज, एक अदरक का टुकड़ा, ये मैंने छोटा अदरक का टुकड़ा लिया है, हरी मिर्च, दो लहसुन की कलियाँ, ये धनिया पत्ती की स्टिक्स यूज़ करी है मैंने, जो धनिया पत्ती की स्टिक्स होती हैं उनको मैंने डाला है। दो चम्मच दही, ये मैंने गाढ़ा दही डाला है, आप नॉर्मल दही भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको मिला के एक हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। पेस्ट बनके हमारा तैयार है। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें ऑयल डाल के जीरे का तड़का लगा देंगे। अब हम पिसा हुआ पेस्ट डालेंगे इसमें, इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च और आधी चम्मच के करीब गरम मसाला डालेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। इसको जब तक हमें फ्राई करना है, जब तक ये तेल ना छोड़ दे। सारे मसालों ने तेल छोड़ दिया है। स्वादानुसार नमक डालेंगे। एक कप के करीब पके हुए टमाटर डालेंगे। आधी चम्मच शक्कर डालेंगे। थोड़ी सी इलायची पाउडर डालेंगे। एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी, एक कप पानी। यहाँ पे मैं एक कप पानी का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी पतली चाहिए है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा डाल दें। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे और दो मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए दोस्तों, सारे मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छे से पक के तैयार हुआ है। अब हमारे जो कोफ्ते हैं उनको हम इसमें एक एक करके डालेंगे। ये देखिए, मैं सारे कोफ्ते एक एक करके डाल रही हूँ। हमें कोफ्तों को इकट्ठा नहीं डालना है, वरना हमारे कोफ्ते फट जाएंगे। ये देखिए आप, मैंने सारे कोफ्ते डाल दिए हैं। इसको अब हम पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे।
हमारे कोफ्ते Cook हो चुके हैं, ये देखिए आप। अब हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। ये देखिए हमारे कोफ्ते पूरी तरीके से पक चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और अपने कोफ्ते को निकाल लेंगे। कोफ्ते बनके हमारे तैयार हैं। अब इसमें हम फ्रेश क्रीम डाल के सर्व करेंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप मलाई भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये recipe एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें।